नमस्कार फ्रेंड्स, एक बार फिर मैं आपका स्वागत करता हूं और इस वीडियो में हम बात करेंगे कि किस तरह से हमारा माइंड हमारी आंतों के बैक्टीरिया के साथ कोई गेम खेल सकता है। मुझे बहुत सारे आप लोगों के कमेंट मिल रहे हैं कि साहब एसिडिटी बहुत होती है, पेट ख़राब रहता है और मैंने तो जितने भी तरीके थे ठीक करने के पेट को लगा लिए हैं। मैं इवन बिल्कुल वेजिटेरियन खाता हूँ, खाना भी नहीं खाता हूँ कई बार। और कुछ लोगों ने लिखा है कि उनको अब मन नहीं करता है, कोई एनर्जी नहीं रही है उनके गोल्स को पूरा करने में। अब हमें ये समझना होगा कि हमारा माइंड और हमारा गट बेसिकली किस तरह से काम करता है। हमने कुछ इस तरह से बात करी है कि हमने अपनी बॉडी और माइंड को ही अभी तक एक तरह से इम्पोर्टेंस दी है, पर कभी हमने ये नहीं सोचा कि हमारे पास एक और भी बहुत इम्पोर्टेंट पार्ट है, <clears throat> वो है हमारा गट। गट का मतलब जो हमारा Digestive सिस्टम है, जिसमें हमारे स्टमक आता है, इंटेस्टाइन्स आती हैं, और ये एक तरह से नेग्लेक्टेड पार्ट है हम लोगों का। हम ये मानते हैं कि बस हमारा पेट ठीक रहेगा, जो भी हम खा लेंगे उसे पचा देगा और हमें एनर्जी दे देगा, और उसके बाद जो भी हमारा मूड ख़राब है, हम बीमार हैं, हम अपने लक्ष्यों को पूरा नहीं कर रहे हैं, हमारा गुस्सा बढ़ता जा रहा है, ये सब माइंड से है। मैं मानता हूँ ये सब माइंड से है, पर इस माइंड को कौन डायरेक्ट कर रहा है? आज आपको ये चौंकाने वाली चीज़ मैं आपके साथ शेयर करूंगा। अगर आप पहली बार जुड़ रहे हैं तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, और हाँ, ऐसी ही कुछ वीडियोस को मैं आपके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे रहा हूँगा, जहाँ पर मैं बात करूँगा लीकी गट की और कैसे हमारा माइंड और गट का कनेक्शन है, और बाकी मेरी वीडियोस को देख सकते हैं आप मेरी टाइमलाइन पर जाकर। फ्रेंड्स, कई बार लोग मुझसे सवाल पूछते हैं कि हम अपने लाइफ को कैसे बेहतर करें, क्योंकि हमें बहुत जल्दी जल्दी गुस्सा आने लगा है, हम डिप्रेशन में जाने लगे हैं। मैं उन्हें समझाने की कोशिश करता हूं कि क्या आप अपने गट को ठीक रख पा रहे हैं, तो उनका जवाब यही होता है कि हमने बहुत सारी आयुर्वेदिक दवाई खा ली है, बहुत सारे एंटासिड पी लिए हैं, और कई बार हम कॉन्स्टिपेशन को हटाने की दवाई भी खाते हैं, लेकिन इतने से काम नहीं चलेगा। आज आपको समझना पड़ेगा कि हमारे बॉडी के बीच में कम्युनिकेशन कैसे होता है, हमारे गट का और हमारे ब्रेन का। सबसे पहली के बात ये समझिए कि जब हम पैदा होते हैं ना, उस समय हमारे आंतों में कोई बैक्टीरिया नहीं होता। हमारी जो आंतें हैं बैक्टीरिया फ्री होती हैं। उसके बाद ये बैक्टीरिया हमारी आई मीन आंतों में पनपने लगते हैं और ये बैक्टीरिया फ्रेंडली होते हैं, ये हमारे मित्र होते हैं, इनके बगैर हम जीवित नहीं रह सकते।
ईश्वर की या यूनिवर्स की एक हम पर कृपा है कि जब हजारों तरह के नहीं, लाखों करोड़ों तरह के बैक्टीरिया इस आई मीन एनवायरनमेंट में हैं, पर हमारी बॉडी सिर्फ उन्हें अट्रैक्ट कर लेती है जो हमारे काम के हैं। है ना हमारे पास कोई ना कोई विशेष शक्ति। इस शक्ति को भी कई बार पहचाना करें कि आप कितनी बेहतरीन चीज़ों को चूज कर रहे थे जब आप पैदा हुए थे। इतनी सी इंटेंशन आप रखेंगे तो आप, आपकी लाइफ तो वैसे ही अच्छी हो जाएगी। एनीवे, मैं अब पेट की बात करता हूँ। और धीरे धीरे ये बैक्टीरिया कितने होते हैं, ये एक नहीं होता, हजार नहीं होते, दस हजार नहीं होते, ये होते हैं फ्रेंड्स ऑलमोस्ट हंड्रेड ट्रिलियन। कितने? हंड्रेड ट्रिलियन। आप यूं समझिए कि आपके शरीर में टोटल सेल्स जो हैं वो सिक्सटी ट्रिलियन है, यानी कि उसके करीब करीब दो गुना। तो आप, हम इसे गट कहते हैं, पर मैं तो कई बार ये कहता हूं ये मदर गट है, यानी कि ये एक सेल के ऊपर जो हमारे शरीर में एक सेल है उसके लिए इसने दो बैक्टीरिया हमारे लिए रखे हुए हैं, और ये बैक्टीरिया सचमुच में एक माता का ही काम करते हैं हमारे लिए। कमाल की बात यह है कि ये बैक्टीरिया सिर्फ बैक्टीरिया नहीं है, इनके पास अपना ब्रेन है, यानी कि ये सोचते हैं, ये उसी तरह से सोचते हैं जैसे आप सोचते हैं, उसी तरह से ये खतरे को जान लेते हैं जैसे आप खतरे को जान लेते हैं। इनकी अपनी आर्मी है, यानी कि ये अपनी आर्मी को लेकर चलते हैं। अगर आपके पास कोई भी बैक्टीरिया बेकार का आता है तो उसे कहते हैं भैया तुम यहाँ नहीं आओगे, इसलिए ये आपके पेट के अंदर रॉन्ग बैक्टीरिया की कॉलोनी डेवलप नहीं होने देते। आप में से कई लोग कहेंगे कि नहीं मेरे अंदर कुछ बैक्टीरिया पनप गए हैं, वो आपकी गलती से पनपे हैं, इसीलिए तो आप पे बीमार हैं कई बार। इनकी खास बात यह है कि फ्रेंड्स इनके अपने मैसेंजर्स हैं जिनको हम न्यूरोपेप्टाइड कहते हैं, यानी कि आप यूं समझिए कि इनके पास अपने पोस्टमैन हैं, इनके पास अपना कम्युनिकेशन सिस्टम है। इतना ही नहीं, अगर मैं आपसे कहूं ये पूरी तरह से खुद भी कम्युनिकेट करते हैं और आपके साथ भी कम्युनिकेट करते हैं। आपके साथ ही कम्युनिकेट नहीं करते, ये आपके माइंड के साथ भी कम्युनिकेट करते हैं और आपके हार्ट के साथ भी कम्युनिकेट करते हैं। कहा जाए तो ये पूरी तरह से अपना एक सिस्टम है जो आपके सिस्टम के अंदर चल रहा है। इसके बारे में मैं बार-बार आपको बता रहा हूं कि इसके बारे में आप समझ लीजिएगा, और ये समझकर अपने पेट को अगर आप ठीक रखेंगे, अपने गट को आप ठीक रखेंगे, तो याद रखिएगा तभी आप पैसे को कमा पाएंगे। जब आपका गट खराब होता है तो याद रखिएगा उस समय आपके पास बहुत सारे ऊट पटांग, अगर आपका गट खराब होता है तो उस समय आपके पास ब्रह्मांड से बेकार के सिग्नल्स भी बहुत आएंगे। क्यों आएंगे वो मैं कभी दूसरी या तीसरी वीडियो में मैं जरूर शेयर करूंगा। अब मैं आपके साथ शेयर करता हूं कि ये करते क्या हैं। पहली चीज फ्रेंड्स, ये क्या करते हैं कि ये आपके अंदर डाइजेशन को क्रिएट करते हैं, यानी कि जो आप खाते हैं उसको डाइजेस्ट करते हैं, और ये बहुत बड़ा काम है। आप ये मत समझिए कि आपकी आंतें डाइजेस्ट कर रही हैं।
या फिर आपकी न्यूरोलॉजी डाइजेस्ट कर रही है, या फिर आपका आई मीन मसल्स डाइजेस्ट कर रही हैं। ये वो बैक्टीरिया है जो तय करते हैं कि आपने खाना खाया है, कितना खाना खाया है, उसकी क्वालिटी क्या है, उसमें कार्ब कितने हैं, प्रोटीन कितनी है, उसमें फैट कितना है। बेकार की चीज़ आपने खा तो नहीं ली कोई, आपके खाने के साथ बहुत सारे बैक्टीरिया भी तो गए हैं। यानी कि ये कितने वॉचफुल होंगे कि अगर एक बैक्टीरिया भी, यूँ समझिए कि एक बड़ा शहर है जिसमें दो तीन करोड़ लोग हैं, देश हमारे देश में तो चार पांच शहर ऐसे हैं जहाँ पर डेढ़ दो करोड़ लोग रहते हैं, उसमें से यानी कि एक आदमी भी अगर गलत पहुंच जाए तो याद रखिएगा इनके पास इतनी शक्ति है कि उसको पहचान लेते हैं, उसको मार देते हैं और उसको बाहर फेंक देते हैं एलिमिनेशन क्रिया के तहत। इतना बड़ा इनके पास नेटवर्क है। आपके खाने को लेकर ये पूरी तरह से उसको कैलकुलेट करते हैं, आपको एसिड कितना चाहिए, एसिड कितना नहीं चाहिए, कितनी देर इस खाने को पचने में लगेगी, इसे कितना आगे तक हम आई मीन इसको डाइजेस्ट करेंगे, कितना नहीं करेंगे, ये सब चीज़ें कैलकुलेट कर लेते हैं। दूसरी चीज़ है ये आपके मेटाबॉलिक सिस्टम को पूरी तरह से आई मीन कंट्रोल करते हैं। आप कहेंगे कि मेटाबॉलिक सिस्टम क्या है, यूं समझिए कि जो आपकी बॉडी को मेंटेन करने के लिए पूरे शरीर की जो प्रक्रियाएं हैं, आपको कितना रस चाहिए अपने खाने से, आपके ब्लड को कितने जूसेस चाहिए या कितना पानी चाहिए या जितना भी खाना चाहिए, यानी कि आपकी बॉडी को अगर हेल्दी रहने के लिए जिन चीज़ों की भी ज़रूरत है उनका कैलकुलेशन अगर आपका एक तरफ माइंड कर रहा है तो उसी तरफ ये भी कर रहे हैं। मेटाबॉलिक सिस्टम अगर आपका फेल हो जाता है तो याद रखिएगा उस समय आपको, चाहे आप कभी प्रोटीन की गोली खाएं, चाहे आप विटामिन की गोली खाएं, आपको लगे कि आप थके थके से रहने लगे हैं, आपका मूड खराब होने लगेगा और कई बार ऐसा लगेगा कि आप बिना चीज़ों के, बिना मतलब की चीज़ों में ट्रिगर होने लगे। याद रखिएगा कई बार आपके गुस्से का कारण, आपके डिप्रेशन का कारण, आपके Anxiety के कारण, आपके चीज़ों को कल पर टालने का कारण सिर्फ इसलिए है कि आपका डाइजेशन और आपका मेटाबॉलिक सिस्टम आपके गट बैक्टीरियाज के द्वारा ठीक नहीं चलाया जा रहा है। वो ऐसा क्यों करते हैं ये मैं अभी थोड़ी देर बाद आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। तीसरी चीज़ बड़ी इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स कि ये आपके इस खाने में से ये प्रोटीन अपनी विटामिन्स को या आप न्यूट्रिएंट्स को निकालते हैं, ये सारे न्यूट्रिएंट को निकालते हैं इसमें से, खाने में से, और इन न्यूट्रिएंट्स को आपको सप्लाई करते हैं। ये कितनी बड़ी बात है। आप यूं समझिए कि इनको ये भी मालूम है कि इस खाने में से क्या जहर बाहर निकालना है, क्या न्यूट्रल चीज़ों को आगे फेंकना है, जिसको आप एलिमिनेशन क्रिया कहते हैं, स्टूल के द्वारा बाहर फेंकना, और इनमें से कौन सी चीज़ें जो आपकी बॉडी को चाहिए। यानी कि ये आपकी बॉडी की रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग उसी बैक्टीरिया को या उसी न्यूट्रिएंट को आगे भेजेंगे। इतना ही नहीं, ये बड़ी चौथी चीज़ इंपॉर्टेंट जो करते हैं, ये वो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ों में से एक ये है कि जो आपकी गट लाइनिंग है ये उसका बहुत ध्यान रखते हैं। अब इसके बारे में मैंने एक वीडियो बनाई थी जिस पर काफ़ी व्यू हैं, उसका नाम है लीकी गट। उसका डिस्क्रिप्शन में मैं आ, लिंक दे रहा हूँ, उसे ज़रूर देखिएगा।
बेसिकली अगर आप ये मानते हैं कि आपकी चमड़ी की बीमारियां बढ़ने लगी हैं, आपको ये लगता है कि आपकी इम्यूनिटी कमज़ोर होने लगी है, कई बार आपकी एलर्जीज बढ़ गई हैं, या फिर आपको लगता है कि आपके एलोपेशिया या फिर आपकी दूसरी ऑटो इम्यून डिजीज आने लगी है, तो हो सकता है कि आपकी गट लाइनिंग खराब हो रही हो। ये गट लाइनिंग क्या है, इसके लिए थोड़ा सा समझना होगा और इसे बचाना होगा। अगर आपने इसकी वैल्यू समझ ली गट लाइनिंग की, तो आप अपने गट को आज से ठीक करना जरूर चाहेंगे। कई बार हम ये मान लेते हैं डाइजेशन तो हमारा कोई भी पाउडर कर देगा, कोई भी आयुर्वेदिक दवाई कर देगी, कोई भी हमारा लेग्जेटिव या परगेटिव कर देगा। ऐसा सोचना आपका ठीक नहीं है। इमरजेंसी में आप कोई भी दवाई ले लें, लेग्जेटिव वगैरह, लेकिन अगर आपने उसकी आदत डाल ली है तो आप अपने गट बैक्टीरिया को बेसिकली डोरमेंट यानी कि इनएक्टिव बनाने की साजिश रच रहे हैं और ये साजिश आपके सामने जरूर आएगी। अब हम गट लाइनिंग की बात करते हैं। हमारा जो Digestive सिस्टम है वो बेसिकली Digestive सिस्टम जो आंतों के अंदर है, जब हमारे आंतों के अंदर बैक्टीरिया होते हैं और वहीं पर खाना होता है, उसको वो डाइजेस्ट करते हैं, डिफरेंट एसिड्स डिफरेंट उसमें एंजाइम्स मिलाकर उसमें से जो न्यूट्रिएंट निकालते हैं, तो वो अगर हर चीज को भेजने लगे आंतों में तो खाने के साथ न्यूट्रिएंट के साथ बहुत सारा जहर भी हमारी आंतों में चला जाएगा। तो आपको मालूम है उस समय वहां पर एक झिल्ली लगी होती है, एक वहां पर जाली लगी होती है, उसे हम गट लाइनिंग कहते हैं। फ्रेंड्स, ये गट लाइनिंग हमारे लिए बेहद इंपॉर्टेंट है। इसके क्या-क्या गुण हैं, ये कितनी बड़ी होती है, ये कैसे काम करती है, आप मेरी वीडियो में जरूर देखिएगा। इस यहाँ पर मैं इतना बता रहा हूं कि जब जब आपकी गट लाइनिंग में छेद हो जाते हैं तो उसे हम लीकी गट कहते हैं। यानी कि आपकी गट लाइनिंग में, यानी कि आपके जिस तरह से किडनीज में बड़े छेद हो जाएं अगर, तो किडनी बदलवानी पड़ती है। समझ लीजिएगा इस चीज को। किडनी का क्या काम है हमारी बॉडी में, उसे चीजों को साफ करना होता है। और जब वो उसके छेद बड़े हो जाते हैं तो बहुत सारी चीजें बेसिकली वो दोबारा ब्लड में चली जाती हैं, वो छेद से साफ नहीं होती। इसे हम कहते हैं जी किडनी खराब होने लगी, किडनी किडनी फेलियर हो गया। फिर हम डायलिसिस के द्वारा खून को साफ करते हैं। लेकिन कभी आपने सोचा, आप ऐसा कोई भी फैसिलिटी अपनी आंतों को नहीं दे रहे हैं। आंतों के पास जो एक गट लाइनिंग है वो मात्र समझ लीजिएगा कि फाइनेस्ट जितना वार्निश होता है ना, बहुत ही फाइनेस्ट, उसकी आप विड्थ को भी नामी नहीं नाप सकते, वो माइक्रोन्स में होती है। इतनी सी झिल्ली के अंदर भी एक माइंड पड़ा होता है और वो ये झिल्ली ये देख लेती है गट, गट बैक्टीरिया के रूप में और या उनकी आई मीन सपोर्ट से कि कौन से खाने को मुझे आपको देना है और कौन से जहर को बाहर रखना है। इतनी बड़ी इंटेलिजेंस है आपके पास इन आंतों में, क्योंकि उसका अपना एक ब्रेन है, आपके इस ब्रेन से कम नहीं है वो।
सवाल उठता है कि जब हम गट लाइनिंग को इतना आई मीन इंपॉर्टेंट मानते हैं तो फिर गट लाइनिंग को खराब कौन करता है? गट लाइनिंग को खराब करते हैं हमारे खाने की आदतें और दूसरी चीज़ है हमारी सोच। ये दो चीज़ हमें बर्बाद करती हैं। हम क्या खा रहे हैं, कैसे खा रहे हैं, हमें कभी इसका अंदाज़ा नहीं होता। हम सिर्फ अपनी टेस्ट बड को यानी कि जीभ को शांत करने के लिए 99% खाना खाते हैं। मैं अक्सर लोगों से पूछता हूँ खाने की क्वालिटी क्या है, तो उनका एक ही बात होता है, काफ़ी होना चाहिए, टेस्टी होना चाहिए। मेरा मेरा ये मानना है कि याद रखिएगा, खाना काफ़ी होना चाहिए, पर वो होना चाहिए जो आपको एनर्जी दे और साथ में जब वो पचे तो आपकी एनर्जी ना ले। ध्यान रखिएगा इस चीज़ का। जितना भी प्रोटीनियस प्रोडक्ट होता है, कई बार वो आपकी एनर्जी को ज़्यादा वेस्ट कर देता है डाइजेस्ट होने के लिए, और कई बार हमारे गट बैक्टीरिया उसके लिए नहीं बने होते। फिर क्या चीज़ खानी चाहिए वो मैं अभी आपके साथ शेयर करूंगा। गट लाइनिंग की बात करते हैं। मैंने ऐसे बहुत सारे लोगों को देखा कि उनकी डिजीज ही नहीं जाती। कौन सी स्किन की डिजीज नहीं जाती, बाल गिरने शुरू हो जाते हैं। उनको कई बार लगता है कि ऑटो इम्यून डिजीज हो गई, एलर्जी उनके अंदर भरी रहती है, और कई बार उन्हें लगता है कि यार वो अपने ब्लड को टेस्ट कराते हैं तो क्या-क्या उनके अंदर नहीं आता उटपटांग। वो अपने ब्लड को पॉइजन कर आई मीन से भर लेते हैं। ये पॉइजन उनके ब्लड में आया कैसे, कहाँ से आता है, क्या आप जानते हैं? इसलिए आया क्योंकि आपने अपनी गट लाइनिंग के अंदर छेद कर दिए और गट लाइनिंग परेशान हो रही है कि मैं क्या करूं, और आप फिर बेकार खाना खा देते हैं। अभी आपने गट लाइनिंग को ठीक नहीं किया, फिर आपने ऊट पटांग केमिकल से भरे हुए खाने को शुरू कर दिया जो जगह जगह आपको मिल रहे हैं, जो ताज़ा भी नहीं है, पता नहीं चार महीनों से वो आई मीन बनाए गए हैं या छह महीनों से। कई बार हम बिना मतलब केमिकल्स लेना शुरू कर देते हैं, शराब पीना शुरू कर देते हैं और स्मोकिंग कर देते हैं जिनकी हमें कोई ज़रूरत नहीं है, और हमारी जो गट लाइनिंग है वो परेशान रहती है। अच्छी बात यह है कि ये बैक्टीरिया, जिसको हम गट बैक्टीरिया कहते हैं, माइक्रोबियोटा भी कहते हैं, इन ये हमेशा वॉच करते हैं कि कहीं भी हमारी गट लाइनिंग तो खराब नहीं है, क्योंकि ये मदर गट की तरह काम करते हैं। दे आर मदर बैक्टीरिया, मैं इससे कम नहीं बोलूंगा इनको, ये नाम कहीं आप सुनेंगे नहीं, पर ये इसी तरह से काम करते हैं। ये इमीडिएटली आपकी गट लाइनिंग को ठीक कर सकते हैं और कर भी देते हैं। और कितनी देर में कर देते हैं, कई बार एक दिन के अंदर कर देते हैं। लेकिन गड़बड़ ये होती है कि हम फिर इनको कभी आई मीन रिकॉग्नाइज नहीं करते। चौथी आई मीन पांचवी बात बड़ी इंपॉर्टेंट है यहाँ पर, जो मैं आपके साथ शेयर करूंगा कि कई बार आपने देखा होगा कि आप खाना वही खा रहे हैं जो ठीक ठाक है, पर वो आपको अब डाइजेस्ट ही नहीं हो रहा है। पता है इसका रीजन क्या है? इसका रीजन है कि आपने अपने इम्यून सिस्टम को, जिनका अपना एक इम्यून सिस्टम है, उसको आपने ट्रिगर कर दिया। इसे समझने की कोशिश कर दिए करिएगा।
कई बार आप जब किसी एक अच्छी स्टेट में होते हैं उस समय आप किसी को देख लेते हैं, बात करते हैं, तो वही जैसे उस आदमी को आप बात करते हैं तो इमीडिएटली आप उस, उसी स्टेट में पहुंच जाते हैं। इसे हम पैवलोव की कंडीशनिंग कहते हैं, ठीक है ना। फॉर एग्जाम्पल, आपने किसी भूख में किसी खाने को या किसी रेस्टोरेंट को यूज किया और खाना खा लिया। अब जैसे उस स्टेट आई मीन रेस्टोरेंट की तरफ जाते हैं तो आपको खाने की भूख लगती है। इसी तरह से हमारा ये गट जो आई मीन इम्यून सिस्टम है रिएक्ट करता है। मान लेते हैं एक दिन आपने गलत खाना खाया, मान लेते हैं, मान लेते हैं आपको मिल्क प्रोडक्ट नहीं पचता है, मान लेते हैं आपको एक पर्टिकुलर केमिकल नहीं पचता है जो आपने किसी बर्गर में या किसी पिज्जा में खाया, ठीक है ना। मान लेते हैं आपको कोई ड्रग ऊपर से तो लिखा है कि इसका कोई रिएक्शन नहीं है, आपने आई मीन पेन किलर खाया या फिर आपने कोई एंटीबायोटिक खाया, हो सकता है जरूरी हो, और उस समय आपकी पेट के जो बैक्टीरिया है वो कंफ्यूज हो गए निगेटिवली, उन्होंने रिएक्ट कर दिया। जब वो रिएक्ट करते हैं तो उनको बचाने के लिए इमीडिएटली आपका जो इम्यून सिस्टम है यहाँ का, आपकी इम्यूनिटी है, आपकी प्रतिरोधात्मक शक्ति है, आपके सिपाही हैं, वो इमीडिएटली रिएक्ट करेंगे। और रिएक्ट करके कई बार वो या तो सप्रेस हो जाएंगे या ओवर रिएक्ट करेंगे। ओवर रिएक्ट का मतलब है कि वो आपके अंदर बेचैनी पैदा कर रहे हैं, ठीक है ना। और उस बेचैनी से वो कई बार उस खाने को बाहर फेंकेंगे। तो कई बार आप देखेंगे कि कई बार आपको ख-, अ, बड़ी तेजी से स्टूल जाना पड़ता है, ठीक है। तो ये बेसिकली जब रिएक्ट करते हैं तो उसी समय मान लेते हैं आपने कोई चीज़ खा ली, मैं भले ही वो फ्रूट ही क्यों ना हो, बनाना खा लिया। अब गड़बड़ ये होगी कि इस नेगेटिव, अ, प्रोग्रामिंग जब चल रही थी गट बैक्टीरिया की और आपका इम्यून सिस्टम उस टाइम रिएक्टिव था और आपने केला खा लिया। अब जब जब आप केला खाएंगे आपका इम्यून सिस्टम इसे उसी तरह से ट्रीट करेगा कि मानो ये हमारे लिए ओवर रिएक्शन का एक ट्रिगर हो, एक कारण हो। और इस तरह से आप कई बार ये कहते हैं कि यार मुझे पता नहीं क्या हो रहा है। और इसके बाद गड़बड़ क्या होती है कि एक दिन आपने केला खाया, केले से ये इम्यून सिस्टम बढ़ गया, ओवर रिएक्ट हो गया, आपकी गट लाइनिंग भी खराब होगी और उस समय आपने रोटी भी खा ली वीट, तो अब आपको केले की भी एलर्जी हो गई पेट में और आपको वीट की भी एलर्जी हो गई। अब आप कहेंगे कि साहब मैं I am allergic to wheat, I am allergic to केला। एक दिन ये एलर्जी चल रही थी आपके अंदर, इम्यून सिस्टम आपका ऊंचा था, आपने दूध भी पी लिया, अब आपके पास तीन ट्रिगर हो गए। और इस तरह से आप अपने गट के साथ क्या कर रहे हैं, एक गेम खेल रहे हैं। मैं आपको यह भी बताना चाहता हूं कि याद रखिएगा, ये जो गट है इनका बहुत बड़ा रोल है। इनका रोल यहां तक है कि ये आपके अंदर बहुत सारे न्यूरोकेमिकल्स की आई मीन बाढ़ लाते हैं। आपको मालूम है जो आपका हैप्पीनेस केमिकल है सीरोटोनिन, वो 95% इन्हीं बैक्टीरियाज को आई मीन हेल्प करता है और यही बैक्टीरिया उसको बनाते हैं।
याद रखिएगा, इसीलिए जब कई बार लोग कहते हैं यार मुझे उनके हाथ का खाना बहुत अच्छा लगता है, ऐसा नहीं है। हुआ यह था कि आप किसी भूख में उसके हाथ का खाना खा रहे थे पर्टिकुलर आदमी के साथ या पर्टिकुलर आदमी के हाथ का, और आपको खाना अच्छा लगा, आपका सेरोटोनिन बढ़ गया और उस सेरोटोनिन में आप हैप्पीनेस के लिए उस आदमी के चेहरे से ट्रिगर हो गए। कमाल की बात यह है कि खाना भी जरूरी नहीं है। कई बार जब आप अपने घर आते हैं और आप अपने बच्चों को देखते हैं, अपने पोते को देखते हैं, पोती को देखते हैं, ना आई मीन नाती को देखते हैं, नातिन को देखते हैं, तो आप उस समय भूखे रहते हैं। आप सोचते हैं खाना खाऊंगा, लेकिन एकदम से देखकर अचानक आपके अंदर एक फीलिंग आ जाती है, क्योंकि आपका सीरोटोनिन एकदम से ट्रिगर हो जाता है और उसमें फिर आपको लगता ही नहीं कि मुझे भूख भी लग रही है, क्योंकि आपके बैक्टीरिया उसी चीज़ को एंजॉय करते हैं। अब सवाल उठता है कि अगर ये इतना इंपॉर्टेंट है तो आगे की मैं क्या बात करूं। भाई मैं आपसे कुछ एक बात करना चाहूँगा। पहली तो बात है कि अगर आप सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ को नहीं बचाएंगे तो इसका नुकसान आपको भुगतना पड़ेगा। मैं अक्सर एक चीज़ कहा करता हूं जो मैंने कुछ किताबों से पढ़ी है कि पहले पचास साल आप अपने गट का ध्यान रखिए। पहले पचास साल आप अपने गट यानी कि पेट का ध्यान रखिए और पेट अगले पचास साल आपका ध्यान रखेगा, यानी कि वो अब आपको सुखी रखेगा। तो आपको क्या करना है, देखिए दो चीजें करनी है फ्रेंड्स। नंबर एक कि आप क्या खा रहे हैं और कैसे खा रहे हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। और दूसरी चीज है माइंड, कि आप क्या सोच रहे हैं और कैसे सोच रहे हैं। तो थिंक के बारे में तो मैं बाद में बात करूंगा। आज मैं कुछ एक टिप्स जो मैंने पढ़ी, मैं भी बहुत पेट का बीमार था, एसिडिटी थी मुझे, माई आई मीन पेप्टिक अल्सर तक मुझे रहा है। तो मैंने कुछ चीज़ें देखी और उसमें इंपॉर्टेंट चीज़ ये थी, जो सबसे इंपॉर्टेंट ये थी कि आप खाने के कॉम्बिनेशन को पहले तो ठीक करें। अगर आप एक बार ही कार्बोहाइड्रेट खा रहे हैं और एक उसके साथ प्रोटीन भी खा रहे हैं तो कार्बोहाइड्रेट डाइजेस्ट होता है आपके मुंह से ही और इसे अल्कलाइन मीडियम चाहिए। जब ये डाइजेस्ट होता है तो आपका अल्कलाइन मीडियम बना लेता है, यानी कि आपकी बॉडी अल्कलाइजर की तरह काम कर रही होती है। लेकिन जो प्रोटीन है आपका, वो कई बार कई बार क्या उसे पचने के लिए एक मीडियम चाहिए जिसे एसिडिक मीडियम कहते हैं। अब अगर दोनों चीज़ें आपने एक साथ खा ली, मान लेते हैं आप एक किसान हैं, आप एक धावक, एक एथलीट हैं, तो कोई बात नहीं, पचा लेंगे। लेकिन अगर आप सीडेंट्री लाइफ जी रहे हैं, आपकी आप बहुत काम भी नहीं कर रहे हैं और अब या तो उम्र आपकी बढ़ रही है, तो इन चीज़ों का आपको ध्यान रखना होगा। मान लेते हैं दोनों चीज़ों आपने एक साथ खाई और एक साथ खाने के बाद गड़बड़ क्या करेंगे आप कि जो एसिडिक है मीडियम और जो अल्कलाइन मीडियम है, अगर ये दोनों मिलेंगे तो आप एक चीज़ जानते हैं केमिस्ट्री में कि अब आप ये पानी बनेगा, सॉल्ट बनेगा, यानी कि अब आपका खाना कई बार बहत्तर पचहत्तर घंटे तक पड़ा रहेगा, आपको डकार रहती रहेंगी, आप लगेगा यार मेरा खाना सड़ रहा है हाथों में। आपने गड़बड़ क्या कर दी, ना तो आपने कार्बोहाइड्रेट के लिए ना आपने प्रोटीन के लिए कोई भी आई मीन मीडियम बनने दिया। इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। तो अपना कॉम्बिनेशन को ठीक करें कि एक बार में एक ही चीज़ को खाएं।
दूसरी चीज़ ये है कि जब भी आप खाना खाएं उससे पहले पानी अगर पी रहे हैं, इमीडिएट खाने के साथ पानी पी रहे हैं या खाने से थोड़ी सी दो मिनट पहले ही पी लिया या खाने के इमीडिएटली बाद पी लिया, तो ये आपके बहुत सारे एसिड को डाइल्यूट कर देता है। इससे आपके गट बैक्टीरिया कंफ्यूज हो जाते हैं, उन्हें पता नहीं होता कि यार हम कितना पानी निकालना था, वो कितना एंजाइम निकालना था, तो उसको आपको छोड़ना है। कुछ चीज़ों की आपके लिए आई मीन अगर आपको एलर्जी है उनमें से एक मिल्क प्रोडक्ट आपके लिए हो सकता है अगर आपके पेट के खराब हैं, बीमार हैं। मैंने जैसे ही मिल्क प्रोडक्ट को छोड़ा, आपसे करीब करीब बीस साल पहले मेरी लाइफ में एक ट्रमेंडस बदलाव आया और तब मुझे पता चला कि मुझे सचमुच में मिल्क की कोई या मिल्क प्रोडक्ट की कोई आवश्यकता नहीं थी। कैसीन के लिए आप दूध पीते हैं, लेकिन कैसीन तो हमारे पास हमारी बॉडी में seventy I mean fourteen to fifteen percent से ज़्यादा डाइजेस्ट ही नहीं होता। एटी फाइव परसेंट तो हमारे ब्लड में वो एक फॉरेन मटेरियल की तरह काम करता है। और अगर वो उसको रोके इम्यू आई मीन आपका इम्यून सिस्टम या आपकी गट बैक्टीरिया, तो ये उनके ऊपर एक अननेसेसरी लोड पड़ा हुआ है। आप हमेशा खूब आई मीन फाइबर खाएं। और एक चीज़ जो मैंने आपको मैं बता रहा हूं, माइंड को मैं किसी अगली बार में लूंगा, वो इंपॉर्टेंट है आपकी फास्टिंग। फ्रेंड्स, ये देखा गया है सभी जगहों पर कि जितनी आप ज़्यादा फास्टिंग करेंगे उतना ही समय आप दे रहे हैं इन गट बैक्टीरिया को रिकवर करने के लिए। यानी कि जब जब आप इन्हें शांत रखें, जब जब आप इन्हें वर्क फ्री कर देंगे तो ये आपकी बात करेंगे। ये उस मदर की तरह है जिसके पास जब कोई घर में काम नहीं होता तो उसके पास एक ही काम होता है कि वो अपने बच्चों को कैसे देखभाल करे, उनके लिए नया स्वेटर बनाए, उनके लिए नया आई मीन कुछ ना कुछ नया करे। ये वो मदर है। इसीलिए जब मैंने देखा कि मैं बहुत सारे लोगों को देखता हूं और मैं जब उनसे कहता हूं कि भाई आप कुछ आई मीन अगर शाम को आप आठ बजे खाना खा लेते हैं तो अगले दिन बारह बजे तक आप कुछ ना खाएं, और अगर खा रहे हैं तो वो सिर्फ आपका जूस होना चाहिए, वो भी फाइबर के साथ, या फिर फ्रूट होना चाहिए, सैलड होना चाहिए। और इतने टाइम में जो आपकी फास्टिंग है वो आपके लिए कमाल कर देगी। कमाल की बात यह भी देखी गई है कि जब आप अपनी फास्टिंग के द्वारा इन बैक्टीरियाज को शांत आई मीन थोड़ा सा रिलैक्स दे रिलैक्सेशन देते हैं, यानी कि आप फ्री करते हैं बर्डन से, तो उस समय ये एक और काम करते हैं, या अपने इम्यून सिस्टम को पूरी तरह से पॉजिटिव कर लेते हैं। यानी कि आपका इम्यून सिस्टम अगर किसी खाने से बहुत ज्यादा रिएक्ट कर रहा है तो आप उसको शांत कर सकते हैं। कैसे? आप सिर्फ अपने गट बैक्टीरिया को रिलैक्स करें। हाँ, थोड़ा सा माइंड के लिए भी बता देता हूं, जब भी आप खाना खाएं कभी भी आपका मूड खराब नहीं होना चाहिए, क्योंकि मूड खराब जैसे ही होगा आपके गट बैक्टीरिया डिस्टर्ब हो जाएंगे। अगर उस समय आप खाना खा रहे हैं तो वो खाना उनके डिस्टर्बेंस के लिए एक ट्रिगर बन सकता है और जिंदगी भर के लिए बन सकता है। इन कुछ बातों का ध्यान रखिएगा जो मैंने आपके साथ शेयर की है, और आप पाएंगे कि आप अपने गट के साथ एक दोस्ती कर बैठे हैं और ये दोस्ती आपके जीवन को बेहतर करेगी। आगे बढ़ते रहिएगा। Thank you very much.